Hey, what's up people, my name is Sorof and in this video I am going to show you how to fix Windows 10 Start Menu आज इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा जो है Windows Start Menu जैसे देखिए मेरा Windows Start Menu है मैं प्रेस कर रहा हूँ and open हो रहा है एक काम कर रहा है सही से लेकिन कभी कबर क्या होता है यह पुरा फिक्स हो जाता है हम प्रेस करने का बाद भी यह काम नहीं होता है ठीक है तो उस उस टाइम पे आपको क्या करना चाहिए और उस बग को कैसे फिक्स किया जाए और यह दिखाएंगे इस वीडियो पे सबसे पहले आपको एक रिक्स करना चाहता हूं मेरा यह वीडियो पूरा एंट तक देखिए क्योंकि आप मेरा वीडियो में कोई भी पार्ट स्कीप कर जाओगे तो आपको समझ भी नहीं पाओगे और उसका बात आपका जो पॉबलेम है वह भी सॉल्यूशन नहीं हो बाद आपको मेरा इधर थोड़ा बहुत खुला था इसको मैं अभी फिलल तो इसको क्रोस कर दे रहा हूं सब टैपको उसका बाद आपको जाना है हु आइछ केई गए लोकल मेस्न पे में जाने का बाद जो प्सन आता है यह देखे सिस्टेम बोलोके Hello 맞 ciao आपको सिस्टेम में जाने का बाद आपको जाना है कारेंट राले तो इसमें पीजा कारैंट का मिंदे तो आपको यह जालु है जो सवTe imped fır आपको प्रादिए जाएगा तो आपको एकदम नीचे करके लेके आना है उसका बाद देखिएगा WPN पीएंड सर्विस बुलके एक ओप्सन है तो आपको उधर उखना है कि डबलू तो पहुंच गया उसका WPN सर्विस बुलके जो ऑप्सन देखिए आप देख पा रहे हो WPN service बोलके तो उसका उपर एक है WPN service उसका नीचे है WPN user service दोनों ही काम होता है लेकिन मैं आपको paper करूंगा WPN service में आपको जाना है WPN service जाने का बाद दिखे राइट साइड में जो start का start लिखा हुआ है उधर में आपको जाना है मौडिफाइब करना है क्योंकि start का जो value है हार एक का operating system में अलग-अलग value रहता है तो आपको start में जाके right-click करके आपको modify में जाना है and modify में जाने का बाद आपको दिखेगा value data 2 है ठीक है तो आपको अपना computer में कुछ भी सो होगा मान लिजा आपको मेरा जैसे कभी काम कर रहा है मैं अभी तू कभ value चेंज नहीं करूंगा तो फिलाल मेरा computer में जो है ओ टू बुल की safe है मान लिजा आपको जो problem हो रहा है आपको क्या करना है आपको इधा से 0 से लेके 4 तक try करना है ठीक है करने का बाद आपको कोई भी एक का value जो है वो fix हो जाएगा उसका बाद दिखिएगा आपका काम हो रहा है और इसका बाद आपको simply क्या करना है आपको इसको क्रोस कर देना है उसका बाद आपका जो windows का button है वो easily आपको काम करेगा तो आप मेरे चलेंड पे नहा है तो जरू subscribe कीजिए and like and subscribe मत करना भूलिए और इस वीडियो पे आपका कुछ भी useful हो या helpful हो तो comment करना मत भूलिए and thanks for watching don't forget to subscribe